कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस YouTube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए। जय हिंद दोस्तों, India की तरफ से Binance के लिए काफ़ी बड़ी खबर निकल के आती है। खबर देखने के बाद हमें तो यही लगने लगा है कि India के अंदर आने वाले टाइम के अंदर Binance को चलाना काफ़ी मुश्किल होगा, या तो ये भी हो सकता है कि Binance हमेशा हमेशा के लिए India को Binance को छोड़ना पड़ सकता है। क्योंकि कुछ टाइम पहले काफ़ी सारी एप्लीकेशन एंड वेबसाइट को एफआईयू ने India के अंदर बैन करवा दिया है। उसमें Binance भी आता है। अभी भी आप प्ले स्टोर के अंदर जाएंगे तो उसका एप्लीकेशन मौजूद नहीं है, ऑलमोस्ट बैन कर चुके हैं इसके एप्लीकेशन को और वेबसाइट को, क्योंकि एफआईयू का ऐसा कहना है कि आपको हमारे अंडर रजिस्टर करना पड़ेगा और सारा का सारा डाटा हमें प्रोवाइड करना पड़ेगा। और कुछ फाइन भी लगाया था Binance के ऊपर एफआईयू ने कि ये फाइन को भी आपको पे करना पड़ेगा अगर आपको अपनी एप्लीकेशन को, अपनी कंपनी को हमारे India के अंदर चलाना है तो। बाद में न्यूज़ भी आया था कि Binance एफआईयू के अंडर रजिस्टर हो गया, बट न्यूज़ था Binance ने मेरे हिसाब से अभी तक कंफर्म नहीं किया है कि वो एफआईयू के अंडर रजिस्टर हैं, क्योंकि अगर एफआईयू के अंडर रजिस्टर होता तो कुकॉइन की तरह Binance का एप्लीकेशन भी वापस आ जाता, क्योंकि कुकॉइन का एप्लीकेशन पहले हट गया था और बाद में कुकॉइन ने कंफर्म किया कि हम एफआईयू के अंडर रजिस्टर हो रहे हैं। साथ ही साथ कुकॉइन के अंदर टीडीएस भी कटना शुरू हुआ है, बट Binance के अंदर न्यूज़ के बाद ऐसा कुछ नहीं हुआ, इसलिए यहाँ पर अभी तक एप्लीकेशन हमारे सामने नहीं आया है और वेबसाइट भी हम नहीं चला पा रहे हैं।
तो दोस्तों
अभी तक एफआईयू का मामला सुलटा नहीं, उसके बाद कल के दिन India की तरफ से Binance को एक नोटिस मिलता है जीएसटी पे करने के लिए कि आप Binance को कोई ऑफिस के बिना India के अंदर रन करा रहे हैं और आपने जीएसटी वगैरह पे नहीं किया है। तो यहाँ पर Binance को फाइन लगा दिया है 86 मिलियन डॉलर का फाइन। 86 मिलियन डॉलर कोई छोटा मोटा आंकड़ा नहीं है। यहाँ पर किसने फाइन लगाया है? डीजीजीआई, मतलब directorate general of goods and services tax intelligence. ये डिपार्टमेंट है, जीएसटी कलेक्ट करता है। इसने यहाँ पर नोटिस ठोक दिया है Binance को कि आपको इतना जुर्माना पे करना पड़ सकता है। आईएनआर की बात करेंगे तो यहाँ पर इंडियन गवर्नमेंट ने जीएसटी कितना पे करने को कहा है? 722 करोड़ रुपए, 722 करोड़ रुपए Binance को जीएसटी देना पड़ेगा। अगर ये नहीं होता है तो कितने सारे प्रॉब्लम हो सकते हैं। यहाँ पर मैंने डिटेल में बताने की कोशिश की है कि Binance को क्या-क्या करना पड़ेगा अगर उसको India के अंदर टिकना है तो। पहले तो उसको confirm and clear cut Indian users का टीडीएस काटना होगा, प्लस एफआईयू के अंडर अगर रजिस्टर नहीं हुआ है, जो न्यूज़ था वो फेक था, अगर ऐसा होता तो मेरे हिसाब से उसको एफआईयू के अंडर रजिस्टर करना पड़ेगा। अगर रजिस्टर कर चुका है तो वो प्रॉब्लम सॉल्व आउट, ठीक है।
दूसरी चीज़, Binance को India के अंदर रजिस्टर करना पड़ेगा, एक ऑफिस ओपन करना पड़ेगा, प्लस यहाँ पर उसको जीएसटी नंबर भी लेना पड़ेगा और उसको टाइम टाइम पे जीएसटी पे करना पड़ेगा। जीएसटी नंबर लेके जीएसटी पे करना पड़ेगा। साथ ही साथ सबसे पहले तो 722 करोड़ रुपए का जुर्माना भी पे करना पड़ेगा गवर्नमेंट को। उसके बाद Binance को ऑफिस खोलना पड़ेगा, उसके बाद जीएसटी नंबर लेना पड़ेगा, जुर्माना भरने के बाद भी उसको आगे का जीएसटी देना पड़ेगा जितना वो सर्विस India के अंदर प्रोवाइड करता है, मतलब 18 से 28 परसेंट जो जीएसटी है वो उसे पे करना पड़ेगा इंडियन गवर्नमेंट को। अगर ऐसा होता है तो ठीक है, वरना इसका गेम ख़त्म, Binance का गेम ख़त्म हो जाएगा। अब प्रॉब्लम यहाँ पर मुझे क्या लगा, जैसे कुकोइन ने एफआईयू के अंडर रजिस्टर किया, उसके बाद 90% वॉल्यूम इंडियन यूजर्स का गिर गया। ऐसे ही Binance भी एफआईयू के अंडर रजिस्टर कर गया है और अभी टीडीएस नहीं कट रहा है, बट जैसे टीडीएस कटना शुरू होगा तो समझिएगा 90 परसेंट, नाइन्टी नाइन परसेंट यूजर्स है वो ड्रॉप हो जाएंगे, क्योंकि इंडियन यूज़र टीडीएस अभी देना नहीं चाहते हैं, क्योंकि वन परसेंट टीडीएस कटेगा तो वो एक्सचेंज से दूर भाग रहे हैं, कहीं वॉलेट्स में जा रहे या तो कोई और एक्सचेंज को ढूंढ ढूंढ रहे हैं जहाँ पे टीडीएस वगैरह नहीं कट रहा है, ठीक है। और काफ़ी सारे होल्डर है वो तो वॉलेट में लेके बैठे, बट एक्सचेंज से डरने लगते हैं फिर। तो Binance ये भी सोचेगा कि कुकोइन के साथ तो ऐसा हुआ है कि भाई 90 परसेंट से ज़्यादा ज़्यादा वॉल्यूम गिर गया जब से टीडीएस कलेक्ट करना शुरू किया है, तो हमारा ऐसा तो नहीं होगा कि ये तो 722 करोड़ रुपए देना पड़ेगा, प्लस कुछ एफआईओ के अंडर रजिस्टर होने के लिए जो मनी लॉन्ड्रिंग वगैरह का केस हुआ था उसका कुछ जुर्माना पे करना पड़ेगा, कुल मिला के 1000 करोड़ तो गवर्नमेंट को देना पड़ेगा। उसके बाद Binance India में आएगा, प्लस उसमें वॉल्यूम में चला जाएगा, तो 1000 करोड़ रुपए का हिसाब कौन मिलाएगा, ठीक है, ये भी शायद ये सोचेगा। बाकी आपको क्या लगता है कि क्या ये जुर्माना देने के लिए तैयार हो जाएगा, क्या Binance India के अंदर चलेगा या अभी दूर चला जाएगा? जब तक टीडीएस या टैक्स नहीं जाता तब तक के लिए Binance खुद ही दूर चला जाएगा। आपको क्या लगता है? अगर ये 722 करोड़ रुपए नहीं देता है, India के अंदर ऑफिस नहीं खोलता है, साथ ही साथ वो जीएसटी नंबर नहीं लेता है और एफआईओ के अंडर रजिस्टर नहीं करता है, तो इसका एप्लीकेशन कभी भी वापस नहीं आएगा, वेबसाइट भी शुरू नहीं होगा और ऐसा भी हो सकता है कि Binance का आप अभी एक्सेस कर रहे हैं वो भी ख़त्म हो जाएगा। तो मेरे हिसाब से अभी थोड़े टाइम के लिए हो सके तो Binance के आप, Binance से आप दूरी बनाए रख सकते हैं, कोई और एक्सचेंज के अंदर रह सकते हैं, क्योंकि अभी ये काफ़ी बड़ा प्रॉब्लम फेस कर रहा है। 722 करोड़ रुपए कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं है।
और दोस्तों लास्ट में अगर आप चाहते हैं कि कौन से एक्सचेंज का यूज़ करना चाहिए तो कुछ एक्सचेंजेस के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करूंगा, टेलीग्राम में प्रोवाइड करूंगा। एक एक्सचेंज को मैं कवर भी करूंगा कि जिसमें हर एक मीम कॉइन पहले लिस्ट होते हैं। प्लस बात करेंगे तो काफ़ी सारे गिव अवेज भी करता है एक्सचेंज। एक्सचेंज का नेम है Coinex, जो कि ओनली ट्रेडिंग करने के लिए यूज़ कर सकते हैं, बाकी सारे के सारे एक्सचेंज रिस्की होते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ। अभी मेकर एंड टेकर फीस देखेंगे तो Coinex में काफ़ी कम कट रहा है और मैं डिस्काउंट वाला लिंक दे रहा हूँ तो आपको ट्रेडिंग फीस काफ़ी कम कट सकता है। ट्रेडिंग करने के लिए इसका यूज़ ले सकते हैं। प्लस और भी एक्सचेंजेस के लिंक है मैं आपको टेलीग्राम के अंदर प्रोवाइड करूंगा, तो टेलीग्राम को मस्ट मस्ट ज्वाइन करें और Coinex में रजिस्ट्रेशन करना चाहे तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है।